उत्तर प्रदेश में कई बार समाजवादी पार्टी की सरकार बनवाने वाले रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया ने कहा है कि अखिलेश यादव को अपनी तमाम शंकाएं दूर कर लेनी चाहिए। ना तो वो सरकार बना रहे हैं और ना ही मैं उन्हें बनाने दूंगा। ये बयान देखिए, रघुराज प्रताप सिंह का ये बयान उसी तेवर को दिखाता है जिस तेवर के जरिए मुलायम सिंह और समाजवादी पार्टी ने कई बार सरकार बनाई और गिराई है। और जब अब अखिलेश यादव खुल करके रघुराज प्रताप सिंह के विरोध में आ गए हैं तो रघुराज प्रताप सिंह के बोल भी लगभग दुगने अंदाज में बदले हैं और वो सीधे तौर पर अखिलेश यादव को चुनौती दे रहे हैं कि वो किसी कीमत पर अखिलेश यादव को उत्तर प्रदेश में सरकार बनाने नहीं देंगे। और उसके अलावा अखिलेश यादव के कुंडा पर कुंडी लगा देने वाले बयान पर भी उन्होंने कहा है कि पृथ्वी पर कोई भी ऐसा नहीं है जो कुंडा पर कुंडी लगा सकता है। और ये तमाम ताजा बयानबाजी सिर्फ इसलिए हो रही है क्योंकि समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार गुलशन यादव पर कल कथित रूप से हमला हुआ जब चुनाव हो रहा था और इसी आरोप में रघुराज प्रताप सिंह और राजा भैया के ऊपर इसका आरोप लगा और इस आरोप प्रत्यारोप के बीच में वो मीडिया से बातचीत कर रहे थे और ये तमाम बयान उन्होंने इसी दौरान दिए हैं। आइए जानते हैं कुंडा में क्या कुछ हो रहा है। चूंकि वोटिंग हो गई है तो समीकरण समझने का कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो र, जो बयानबाजी चल रही है और उसके दरमियान जो क्या सवाल उठ रहा है कि क्या सच में रघुराज प्रताप सिंह अखिलेश यादव को सरकार बनाने से रोक सकते हैं, उसी चीज को समझने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।
मेरा नाम लालमोहन कुमार हुआ और हनुमान में लैब टेक्नीशियन के पद पर हूँ। और मैंने जब से यहाँ ज्वाइन किया लगभग ये, ये चौथा पाँचवा महीना है। और मैंने कोविड से शुरू किया कि लॉकडाउन था तो नाश्ता सुबह से जो शाम तक निकलते थे, बीच में कुछ मिलता नहीं था, तो नाश्ता भी लोग करा देते कि नहीं आप नाश्ता पहले कीजिए उसके बाद कलेक्शन लीजिएगा। हनुमान जो लॉन्च किया था उस समय उन्होंने बहुत ये किया कि नहीं बहुत अच्छे समय पर आप लोग ये किए हैं और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है।
रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया लगातार छह बार से निर्दलीय विधायक हैं और लगभग हर चुनाव में समाजवादी पार्टी ने उनका समर्थन किया है। पंद्रह वर्षों तक समाजवादी पार्टी ने उनके खिलाफ अपना प्रत्याशी तक घोषित नहीं किया, लेकिन इस बार मामला कुछ बदला हुआ नजर आ रहा है। समाजवादी पार्टी ने रघुराज प्रताप सिंह के खिलाफ उम्मीदवार उतारा है और उम्मीदवार भी किसे उतारा? रघुराज प्रताप सिंह के पूर्व करीब करीबी, और अगर आपको एक पॉपुलर मामला बताएं तो आपको अगर सीओ जियाउल हक हत्याकांड याद है तो उस दौरान रघुराज प्रताप सिंह के बाद सबसे ज्यादा नाम किसी का उछला था तो वो गुलशन यादव ही थे और वही इस बार समाजवादी पार्टी के टिकट पर रघुराज प्रताप सिंह के खिलाफ प्रत्याशी हैं। और अब वो चुनाव भले लड़ रहे हैं, एक तरीके से रघुराज प्रताप सिंह के से दूरी होने का दावा जो गुलशन यादव करते हैं कि हम एकदम पहचानते ही नहीं हैं, लेकिन अगर आप गुलशन यादव के मीडिया इंटरेक्शन देखेंगे, इंटरव्यूज देखेंगे तो उसमें गुलशन यादव या तो एक अदृश्य डर या कॉन्फिडेंस जो लो रहता है उसमें नजर आते हैं। किसी भी मामले को लेकर के ना खुल करके बोलते हैं, ना कुछ ज्यादा आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं, ना कुछ ऐसा कहते हैं कि हम जीत रहे हैं वो हार रहे हैं। गुलशन यादव लगातार इशारों ही इशारों में बात करते हुए नजर आते हैं।
उसकी वजह कुछ भी हो सकती है, लेकिन फिलहाल जो आम जनता देख रही है वो यही मान रही है कि अब रघुराज प्रताप सिंह के खिलाफ चुनाव लड़ने के दबाव के नीचे गुलशन यादव लगातार दबे जा रहे हैं। और इसी कड़ी में कल वहां पर चुनाव था, वोटिंग हो रही थी और इसी दौरान खबर आई कि गुलशन यादव के ऊपर हमला हो गया। उसका आरोप रघुराज प्रताप सिंह के ऊपर लगा। जब इस बात इससे बाबत सवाल रघुराज प्रताप सिंह से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैं ऐसा क्यों करूंगा और चुनाव खराब क्यों करूंगा, ये सब कुछ सहानुभूति पाने के लिए किया गया है। यहां तक सब कुछ ठीक था, रघुराज प्रताप सिंह सफाई दे रहे थे, लेकिन रघुराज प्रताप सिंह से जैसे जैसे मीडिया के सवाल बढ़ते गए और जैसे जैसे उनके जवाब आते गए, वो जवाब उत्तर प्रदेश में और कम से कम अखिलेश यादव की नींदें उड़ाने के लिए काफी है। अखिलेश यादव से रघुराज प्रताप सिंह कितने खफा हैं और अब जबकि एक वक्त पर अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनाने में उनका अहम योगदान था, आज वही रघुराज प्रताप सिंह कह रहे हैं कि मैं किसी भी कीमत पर उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव को सरकार बनाने नहीं दूंगा। राजा भैया ने सपा प्रमुख पर निशाना साधते हुए कहा कि उनको लोकतांत्रिक तरीके से चुनाव लड़ना चाहिए, ना कि तमाशा करना चाहिए। उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव कह रहे हैं कि 10 मार्च के बाद सपा की सरकार बननी चाहिए, उनको अपनी शंका दूर कर लेनी चाहिए, ना तो वो सरकार बना रहे हैं और ना ही मैं उन्हें बनाने दूंगा। उन्होंने इसके अलावा भी अखिलेश यादव के बारे में कहा कि अखिलेश लोगों से कह रहे हैं कुंडा में कुंडी लगाने की बात कर रहे हैं चुनाव के बाद, लेकिन उनको यह याद रखना चाहिए कि कुंडा कुंडा ही रहेगा, पृथ्वी पर कोई भी नहीं है जो कुंडा पर कुंडी लगा सके। ये तेवर रघुराज प्रताप सिंह के बारे में वही बताते हैं जो बीते पंद्रह सालों सालों से समाजवादी पार्टी के लिए रघुराज प्रताप सिंह करते आए हैं। रघुराज प्रताप सिंह मुलायम सिंह के दौर में जब किसी की सरकार बनानी होती थी, बनी बनाई सरकार को गिराना होता था, पंद्रह बीस विधायक इधर उधर छटकाने होते थे, तब उसका काम रघुराज प्रताप सिंह ही किया करते थे। एक वक्त पर रघुराज प्रताप सिंह की तमाम कहानियां उत्तर प्रदेश के विधानसभा से लेकर के लखनऊ के गलिया गलियों में घूमा करती थी। उन सब तमाम चीजों में यही दिखता था कि रघुनाथ रघुराज प्रताप सिंह अपने रसूख के दम पर किसी को मंत्री बनवा रहे हैं, मंत्री पद से हटा रहे हैं, सरकार बनवा रहे हैं, सरकार गिरा रहे हैं। और कमोबेश रघुराज प्रताप सिंह एक बार फिर से कई वर्षों के बाद उसी तेवर में नजर आ रहे हैं। तो क्या 10 मार्च के बाद रघुराज प्रताप सिंह अगर समाजवादी पार्टी मजबूत स्थिति में आती भी है तो जो रघुराज प्रताप सिंह के बारे में कहा जाता है कि 15-20 विधायक तो उनकी जेब में रहते हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों, तो क्या समाजवादी पार्टी अगर उस स्थिति में पहुंचती है तो उनको रघुराज प्रताप सिंह के विरोध का खामियाजा इस तरीके से भुगतना होगा कि कुछ विधायक उनके टूट जाएंगे और सरकार रघुराज प्रताप सिंह किसी और की बनवा लेंगे। और इस बार रघुराज प्रताप सिंह निर्दलीय नहीं है, बाकायदा उनका दल भी है, जनसत्ता दल से चुनाव लड़ रहे हैं और कई बार उनकी भारतीय जनता पार्टी से करीबियों की भी बात होती है। तो क्या कुछ होगा समीकरण, क्या कुछ दावों में कितना दम है रघुराज प्रताप सिंह के, 10 मार्च को हम सभी के सामने आ जाएगा। तब तक आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जो बचे दो चरणों का चुनाव है उसको लेकर के भी लगातार हम बात करते रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। कैमरे पर मेरे साथ पीयूष कुमार चौरसिया हैं। शुक्रिया।